दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। तो गाइस आज का टॉपिक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है आपके लिए, क्योंकि जब साइट पे जाओगे एज ए Civil Engineer आप, ये चीज़ आपको इतनी हेल्प करेगी, मैं गारंटी दे सकता हूँ सौ परसेंट। क्योंकि ये मेन चीज़ जो रहती है Slab में वो यही रहती है। इंटरव्यू में देने जाओगे आप कहीं तो इंटरव्यू में ये चीज़ पहुँची जाएगी और भी काफ़ी आपको हेल्पफुल हो जाती है ये साइट पे। इसका मैं आपको साइट विजिट करवाऊंगा, वहाँ दिखाऊंगा कि हम करते कैसे हैं। तो पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि आज का टॉपिक हमारा है क्रैंक्स बार पे। आप उसको बेंटअप बार बोलो या क्रैंक बार बोलो, उस पर हमारा टॉपिक है। उसका मैं लाइव आपको दिखाऊंगा हम बनाते कैसे हैं क्रैंक बार, उसका कटिंग लेंथ क्या आएगा और उसकी जो बेसिक चीज़ें रहती हैं वो सब मैं आज आपको क्लियर करता हूँ। पूरा वीडियो देखना, काफ़ी आपको हेल्पफुल होगा, मैं गारंटी देता हूँ। तो मैं स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ कि हम बेंटअप बार बनाते कैसे हैं, उसके बाद मैं आऊँगा थ्योरेटिकल पार्ट पे कि हम उसकी कटिंग कैसे करते हैं। तो आप सामने देख रहे हो मेन फंडा कि बेंटअप बार बनाते कैसे हैं। अभी बात आती है कि बेंटअप बार प्रोवाइड क्यों करते हैं। वो मेनली बेंटअप बार हम प्रोवाइड करते हैं कि जो हमारी, आपने पढ़ा ही होगा क्लासेस में कि दो टाइप की बेंडिंग मोमेंट होती है, एक होती है नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट, एक होती है पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट। या हॉगिंग बोलो नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट को और सैगिंग बोलो पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट को। तो मेनली जो सपोर्ट्स होती हैं, बीम की सपोर्ट्स हो गई या ऐसी कोई सपोर्ट होगी, तो सबसे ज़्यादा वहाँ नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट वहाँ सबसे ज़्यादा होती है, या शेयर फोर्स बोलो सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, सपोर्ट्स पे। तो वहाँ Slab फेलियर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए हम वहाँ पे बेंटअप बार प्रोवाइड करते हैं, इन द सेंस मतलब एक्स्ट्रा बार वहाँ प्रोवाइड करते हैं। जो बेंटअप बार होता है वो दोनों काम वहाँ करता है, जो हमारी नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट होती है उसको भी काउंटर करता है और जो हमारी पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट होती है उसको भी काउंटर करता है। अगर इन सिंपल सेंस में बोलो तो अगर आपको इंटरव्यू में कोई पूछे कि क्यों हम क्रैंक बार प्रोवाइड करते हैं, तो दो चीज़ें आपको बोलनी है। एक तो बोलना है कि आप नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट होता है जो उसको काउंटर करता है, दूसरा वो जो वहाँ शेयर फेलियर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं तो शेयर फोर्स को भी वहाँ वो कम करता है। ये दो आप फंडा अगर बोल दोगे तो आपको एग्जाम पे अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। नेक्स्ट चीज़ जो अगर हम वहाँ पे क्रैंक बार प्रोवाइड नहीं करें तो वहाँ आपको स्टील की क्वांटिटी बढ़ानी जा सकती है, क्योंकि एक्स्ट्रा बार वहाँ ज़्यादा प्रोवाइड करना पड़ेगा काउंटर के लिए, नहीं तो ब्रिटल फेलियर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। एक तो आपकी स्टील की क्वांटिटी भी कम लगेगी और इसमें आपका खर्चा भी कम होगा। दूसरी चीज़, अभी जैसे सामने आप देख रहे हो, मतलब सिंपल वे है इसको करने का, लेकिन एक दिक्कत जो साइट पे साइट इंजीनियर्स को आती है कि इसकी हम कटिंग लेंथ कैसे निकालें, वो मैं अभी आगे आपको बताता हूँ। पहले आप देख लो लाइव कि कैसे क्रैंक बार तोड़ा जाता है। और एक चीज़ आप इसमें ध्यान देना कि मतलब जो देखो इसमें स्पेसिंग है दोनों में डेढ़ सौ एम एम की, 155 सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग है। तो पहले मेन बार डलेगा नीचे, उसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूशन आएगा, फिर जो बार डलेगा उसके ऊपर उसका क्रैंक टूटेगा। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है जब साइड पे करवाओगे आप काम। मैं Slab की वीडियो लाने वाला हूँ जल्द, उसमें मैं दिखाऊंगा कि कैसे हम, अ, main bar distribution bar provide करते हैं, वन वे टू वे सब मैं क्लियर करने वाला हूँ आगे आपको। अभी मैं बात करूँ अपने थ्योरेटिकल पार्ट की, तो ये चीज भी आपको जरूर देखनी है। थ्योरेटिकल पार्ट है, आपको बोरिंग लग सकता है, लेकिन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। तो बात करता हूं, जैसे आपने स्लैब पे देखा, ये आगे हमारी स्लैब में एग्जाम्पल ले ली, ठीक है, और ये यहाँ बीच बीच में थे हमारे बीम, ये बीम था, ये बीम था, एक एग्जांपल है, स्लैब आ गई, बीम आ गए, और क्रैंक बार हमने एक साइड प्रोवाइड किया है। जहां टू वे होगी, ध्यान रखना, जहां टू वे होगी वहां mainly double side crank bar provide करते हैं। तो हमने यहाँ एक साइड क्रैंक बार प्रोवाइड किया है। ये हमें ड्राइंग में मेंशन होता है कि कहां कहां आपको प्रोवाइड करना है क्रैंक बार और कहां नहीं। तो यहाँ हमने एक साइड क्रैंक बार प्रोवाइड की है। तो ये यहाँ से स्टार्ट होगा, पहला क्रैंक, दूसरा, फिर यहाँ आएगा तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, छठा, आठवां, ये क्रैंक बार हो गया, ठीक है। दूसरी चीज इसमें क्या देखनी है, देखो ये जो पार्ट होगा, ये वाला पार्ट, ये नेगेटिव बेंडिंग मोमेंट को काउंटर करेगा और ये पार्ट पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट को काउंटर करेगा। इधर से भी आपको क्लियर हो गया। अभी मेन आपको मेरा थ्योरेटिकल पार्ट लाने का फंडा ये था कि हम इसकी कटिंग लेंथ कैसे निकालते हैं, क्योंकि देखो जो ये बार आएगा सीधा, तो इसमें लैब डाल डाल के आप सीधा डाल सकते हो, लेकिन इसका कटिंग लेंथ निकालना काफी ज्यादा दिक्कत आ सकती है आपको। अगर आप जब साइट पे जाओगे, बार बेंडिंग शेड्यूल बनाओगे, तो इसमें आपको दिक्कत आ सकती है। तो उसका आज मैं लेके आया हूं। तो इसमें क्या करना है, देखो सबसे पहले जितने की स्लैब आपकी, हमारी स्लैब है यहाँ 125 mm की स्लैब है, ये नोट कर लेना है जितने की स्लैब हो आपकी। फिर देखो एक फार्मूला इसको निकालते हैं हम साइन थीटा और ट्रिग्नोमेट्री के वे से, लेकिन मैं डायरेक्ट आपको थंब रूल पकड़ के चलो, यहां भी होगा आपको यही करना है, डोंट वरी, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा, ठीक है। पॉइंट फोर थ्री डी याद रखना। अभी D point four three constant value हो गई, डी हमारा हो गया क्या, वो निकालना है ऐसे स्लैब की उसकी डेप्थ। तो 125 की हमारी स्लैब है, 125 दोनों तरफ में हमने 25-25 एम एम कवर प्रोवाइड किया, नीचे और ऊपर भी, ठीक है। माइनस डाया ऑफ बार, जितने का डाया आप यूज कर रहे हो, 8 का, 10 का, 12 का, जो भी डाया है, तो 125 माइनस 50 दोनों तरफ से कवर, माइनस 10 एम एम का हम बार यूज कर रहे हैं, तो आगे हमारा पैंसठ एम एम, ठीक है, पैंसठ एम एम आ गया, ये आ गया हमारा। अभी क्या है, हम फार्मूले पुट करेंगे सीधा पॉइंट फोर थ्री इंटू पैंसठ एम एम जो भी आपका आएगा, तो आया हमारा 27.95। ये आ गया एक क्रैंक बार की एक्स्ट्रा लेंथ आपको जो ऐड करनी है जब आप कटिंग लेंथ दो, ठीक है। नंबर ऑफ क्रैंक कितने थे हमारे, 8, तो इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें मिल जाएगा two two three point six M M. हमें एक्स्ट्रा सरिया देना है जब भी हम कटिंग कराए। देखो अगर मैं एग्जांपल लूं इसकी भी, तो हमारा अगर ये है 15 मीटर का, ठीक है, 15 मीटर का है, तो एक सरिया 12 मीटर का आ गया हमारा, दूसरा सरिया हमारा 3 मीटर का आ गया, 3 मीटर प्लस इसका लैप तो 10, तो 500 प्लस 500 प्लस 500 ठीक है, ये आ गया। और प्लस क्रैंक बार, जितने क्रैंक बार हो उसमें, अगर एक क्रैंक बार है 27.95, अगर दो हैं प्लस एक और, वैसे ही जितने क्रैंक बार हो उतने ऐड करते जाना। मेन आपको ध्यान क्या रखना है, point four three into D. D क्या होगा, डेप्थ वैसे जैसे निकालनी है, आप नोट कर लो, आप इजीली इसको कर सकते हो, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और इसकी जो मैंने लाइव वीडियो दिखाई हमें कैसे क्रैंक बार तोड़ते हैं वो देख लो। अभी मैं नेक्स्ट स्लैब की लाऊंगा कि हम सरिया कैसे प्रोवाइड करते हैं, बॉटम बार टॉप बार, वो चीज़ें सब मैं क्लियर करने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि साइट की रिलेटेड सब वीडियोज़ मैं आपको अच्छे से प्रोवाइड करूंगा। Thank you guys.